नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनु इंदर और मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। मैं सभी का अभिवादन करती हूं, सभी का खेरमक्दम करती हूं। उतर परदेश की तमाम जेलों ने चैनल परूल को रहा किया जाने के बंदवस्त किया रहा है। पहले चरण में उनको रहा किया जाएगा। एन पिछले साल रहा किया गया थक्रीट को है। और जेलों में करोना को बढ़ते मामलों को देखते हुए पहले ही इसकी त्यारी की जा रही थी, अब सुप्रीम कोट का निर्देश है तो उसका पालन करना ही है, ऐसा कहना है, दीजी जेल का. जिन लोगों को पिछले साल छोड़ा गया था, उन्हें इस साल भी छोड़ने के निर्देश अन्यायले ने दिये हैं, शासन और जेल प्रशासन मिल करके इसकी अपचारिकताएं पूरी कर रहे हैं, पिछले साल कम गंभीर अपराद वाले 14,000 कैदियों को पैरूल दी गई थी और माना जा रहा है कि 10,000 से अधिक कैदियों को इस बार भी पैरूल दी जाने वाली है, फिलहाल परदेश की जेलों में 1604 कैदि ऐसे हैं, जिने संकवन ने अपनी शपेट में ले लिया है, इसमें 14,048 बंदी हैं, बाकी 156 जेल के करमचारी भी हैं, इसमें से 11 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है, और मौजूदा समय में परदेश में कुल 1,10,949 कैदि जेलों में बंद हैं, और परदेश में कैदियों के अब तक लगभग 5,39,255 हैं, तिहार जेल में भी कुछ ऐसी ही तयारी चलने की सुक बहार मिल रही है, वहाँ पर 90 दिन की अंतरिम जमानत पर लोगों को छोड़े जाने की प्लैनिंग की जा रही है, तिहार जेल में 10,026 कैदियों की छमता है, लेकिन फिल हाल वहाँ पर 19,673 कैदि बंद है, इसका मतलब यह हुआ कि वहाँ भी 6 गर्स की दूरी किसी भी हाल में रखी नहीं जा सकते हैं, जेल में करोनसंक्रमन की सेकिंड वेव के चलते 300 से ज़्यादा कैदी और 100 से ज़्यादा करमचारी इस समय इफेक्टिड हैं, इतना ही नहीं, बीते हपते अगर देखें तो 5 कैदियों की COVID से मौत हो चुकी है, इसलिए तेहार जेल प्रशासन ने यह फैसला लिया है, ताकि जेल में सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करवाया जा सकें, वहीं दिल्ली के सबसे बड़ी जेल में कैदियों के संकमित होने और कुछ कैदियों के मन्ने की खबर के बाद, जेलों में करोना को लेकर के पैदा हुए हालात, पर सुप्रीम कोट भी काफी सकत हुआ है उसने संग्यान लिया है, जेलों में करोना के हमले के बाद, सुप्रीम कोट कैदियों को जमानत पे दिहा करने का विचार कर रहा है। कुछ खास कैटेगरी के लोगों को रहा ही दी गई थी और इस बार भी कुछ ऐसा ही किया जा रहा है। तो दोस्तों, यह थी जेल में जुड़े हुए हैं, जेल में जो कैदि एफेक्टिड है करोना से उनसे जुड़ी हुई खबर, आप मेरा चैनल देखते रहिए। और हाँ, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आया है, तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लिग किजिए। जय हिन, जय भारत। झाल झाल तो झाल झाल